आपको तो पता ही है, पहले मैं बहुत मोटा था, जब मैं बहुत मोटा था बहुत ज़्यादा फूडी था, तो मुझे तो टिप्स और पता था कि कौन कौन सी चीज़ फेमस कहाँ कहाँ मिलती है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी कम आता है, ग्रोथ की पॉसिबिलिटी भी बहुत अधिक है और ऑपरेटिंग कॉस्ट भी अलग होती है। का बिजनेस इस तरह का बिजनेस है, इन्वेस्टमेंट बहुत कम आता है। ये मॉडल आपको लगातार पैसा देगा। जैसे हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की एक इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया कि सर आप पर्टिकुलर डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज के बारे में बताइए। उनमें से बहुत सारे लोगों ने ये भी कमेंट किया कि सर हमें फूड इंडस्ट्री के बारे में बताएं कि हम फूड इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं तो हमें किस तरह से इस बिजनेस को शुरू करना चाहिए और इस बिजनेस की आरओआई क्या है और भविष्य में ग्रोथ की संभावनाएं क्या हैं। तो आइए आज हम इसी इंडस्ट्री के बारे में बात करते हैं। हम बात करते हैं फूड इंडस्ट्री के बिजनेस के बारे में। अब फूड इंडस्ट्री के बिजनेस को समझने से पहले ना आपको कुछ क्राइटेरिया को अच्छे से समझना पड़ेगा कि किस स्टैंडर्ड का आप फूड इंडस्ट्री का बिजनेस करने जा रहे हैं। अब वो स्टैंडर्ड का मतलब क्या है कि आप किस लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट से वो बिजनेस शुरू करेंगे। हो सकता है 5 लाख से लेके 10 लाख का बिजनेस करना चाहते हैं, आप 10 से 25 लाख का बिजनेस करना चाहते हैं, 25 से 40 लाख का बिजनेस, 50 लाख से 70 लाख रुपए का बिजनेस, या 70 लाख रुपए से 1 CR का या 1 CR and above का इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं। किस स्टैंडर्ड का बिजनेस आप करना चाहते हैं और किस इन्वेस्टमेंट के साथ करना चाहते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि हर व्यक्ति अपने पास जितना फंड अवेलेबल है उसी के आधार पर बिजनेस का शुभारंभ करता है। अब बात होती है एरिया, तो यही बात एरिया पर भी लागू होती है। आप 1000 स्क्वायर फीट से लेकर 1500 स्क्वायर फीट में करना चाहते हैं, 2000 स्क्वायर फीट, 3000 स्क्वायर फीट, 5000 स्क्वायर फीट, कितना एरिया आपको चाहिए और डिपेंड करता है कि वो एरिया आप किस तरह की लोकेशन में शुरू करने वाले हैं। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, फूड इंडस्ट्री में ना अगर आप डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में देखें तो कई ऐसे सेक्टर हैं जहां प्राइम लोकेशन की रिक्वायरमेंट है, कुछ ऐसे सेक्टर हैं जहां स्पेसिफाइड लोकेशन की रिक्वायरमेंट है और कुछ ऐसे सेक्टर हैं जहां पर लोकेशन से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो इसी बात को हम समझने वाले हैं कि ये किस स्टैंडर्ड का बिजनेस आप करेंगे और टोटल कितना इन्वेस्टमेंट आप लगाने के लिए तैयार हैं। एक बार ये माइंड मेकअप हो जाए ना कि मुझे जो स्टैंडर्ड है वो मिडिल क्लास बेस्ड प्रोडक्ट्स के लिए करना है या उस तरह के क्लाइंटेज को कैप्चर करने के लिए करना है या एक हायर मिडिल क्लास के लिए करना है, अपर मिडिल क्लास के लिए करना है, प्रीमियम क्लास के लिए करना है, वीआईपी क्लास के लिए करना है, किसके लिए आपको करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके लिए सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि आप किस कैटेगरी का बिजनेस करना चाहते हैं। मतलब आप रेस्टोरेंट बिजनेस में जाना चाहते हैं जो इंडिपेंडेंट restaurant है, एक अपना इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है, सेटअप बना हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर लगा हुआ है, इस तरह के बिजनेस में जाना चाहते हैं, या आप शॉप इन शॉप restaurant में जाना चाहते हैं। अभी शॉप इन शॉप restaurant क्या है, बहुत सारी जगह ऐसी होती है जहां पर ऑलरेडी कोई एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्ड है, वहीं पर आपका रेस्टोरेंट या canteen या एक मैश का सेटअप बना हुआ है। जैसे मैं बात करूं कि आपने देखा कि भाई एक restaurant आप खोलना चाहते हैं लेकिन वो कॉलेज के अंदर है, canteen के रूप में है, या हॉस्पिटल में एक ऐसा एरिया जहां canteen भी है और रेस्टोरेंट एरिया भी है, या क्लब हाउस बना हुआ है। आज बहुत सारे सोशल क्लब हाउस बने हुए हैं बड़े बड़े, वहाँ पर भी आप अपना रेस्टोरेंट सेटअप कर सकते हैं, स्कूल्स में भी कर सकते हैं, मूवी थिएटर्स में भी कर सकते हैं। तो ये कैटेगरी क्या हो गई, आप तो एक इंडिपेंडेंट रेस्टोरेंट खोल लीजिए या आप अपने रेस्टोरेंट का सेटअप ऐसी जगह पर कीजिए जहाँ शॉप इन शॉप हो, जहाँ पर आपको एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट ऑफ सेटअप ना करना पड़े ज़्यादा, इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। दूसरा नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है cloud kitchen. अब cloud kitchen क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज के टाइम पर ना जो लोग मॉडर्न ट्रेड से बिजनेस कर रहे हैं वो सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं cloud kitchen पर, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी कम आता है, ग्रोथ की पॉसिबिलिटी भी बहुत अधिक है और ऑपरेटिंग कॉस्ट भी अलग होती है। तो चलिए इसी विषय पर हम बात करते हैं। तो पहले हम सिलेक्शन क्या करेंगे कि हमें किस कैटेगरी में जाना है, इंडिपेंडेंट रेस्टो खोलना है या शॉप इन शॉप रेस्टो खोलना है जिसकी कैटेगरी कुछ भी हो सकती है, या cloud kitchen जिसको मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूँ। तो अब बात करते हैं रेस्टो की first category, that is independent restaurant, और वो कहाँ पर होना चाहिए। सबसे पहली बात, आप इंडिपेंडेंट रेस्टो करना चाहते हैं तो आपका जो restaurant है वो प्राइम लोकेशन पर होना चाहिए। प्राइम लोकेशन पे क्यों होना चाहिए? क्योंकि वहाँ पर लोग ईजी टू एक्सेस हो जाए, जिनको आसानी से मिल जाए और वो विजिबल भी सबसे ज़्यादा हो। तो लोकेशन अगर प्राइम होगी ना, तब भी आपका जो क्राइटेरिया है वो पाँच से सात किलोमीटर का ही है, मतलब इतने रेडियस से ही आपके पास लोग आने वाले हैं, अगर आपकी कोई यूएसपी नहीं है तो। अब यूएसपी का मतलब आपको तो पता ही है, पहले मैं बहुत मोटा था, जब मैं बहुत मोटा था बहुत ज़्यादा फूडी था, तो मुझे तो टिप्स पर पता था कि कौन कौन सी चीज़ फेमस कहाँ कहाँ मिलती है, जैसे सीताराम के छोले भटूरे या सुखदेव दा ढाबा के पराठे या गरम गरम की चाय या पराठे वाली गली। तो ऐसे जो फेमस फेमस जगह थी ना, मैं वहाँ बहुत food के लिए जाया करता था। इसका मतलब जिस जिस रेस्टों के पास कोई स्पेशलाइजेशन होता है, कोई यूएसपी होती है, लोग दूर दूर से आते हैं। और जिनकी कोई यूएसपी नहीं होती ना, जनरल एक रेस्टोरेंट होता है कि लोग इवनिंग में डिनर के लिए वहाँ पर चले गए, तो वहाँ पर क्या होता है, क्राइटेरिया हो रहा है फाइव टू सेवन किलोमीटर का। हाई इन्वेस्टमेंट लगता है जब आप एक रेस्टोरेंट करते हैं। लोग restaurant में क्यों जाते हैं? एक एटमोसफेयर चेंज करने के लिए और एक गेट टुगेदर टाइप से, या ये भाई जो वाइफ हाउस वाइफ हैं जो रोज़ाना घर पे खाना बना रही हैं, एक वीकेंड में या मंथ एंड में उनको लगता है कि एक ऐसा दिन भी होना चाहिए जहाँ हम पूरी फैमिली के साथ restaurant में खाना खाएं। तो वहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है ना बहुत ज़्यादा हाई लगती है। किस चीज़ पर? सबसे पहले जो हाई इन्वेस्टमेंट आती है वो वहाँ के इंटीरियर पर। आज आप देखिए restaurant एक से टॉप हाई क्लास इंटीरियर कराते हैं और लोग इंटीरियर से अट्रैक्ट होकर ही वहाँ पर जाते हैं, है ना, जिसकी वजह से उनकी बाकी सारी कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा फिक्चर्स हैं, फिटिंग्स हैं, कंप्लीट इंफ्रास्ट्रक्चर है। उस रेस्टोरेंट को एक ब्यूटीफुल लुक देने के लिए वहाँ का प्रॉपर फर्नीचर, वहाँ की क्रॉकरी और वहाँ का एम्बियंस और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसकी वजह से वहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है ना बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। ध्यान रखिएगा, किसी भी बिजनेस में जब हाई इन्वेस्टमेंट होती है ना तो आरओआई बड़े लंबे समय पर आती है और रेशियो ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी भी ना मेंटेनेंस में बहुत ज़्यादा चली जाती है। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें ऐसा काम करना चाहिए जहाँ पर हमारी आरओआई जल्दी से जल्दी रिसीव हो और ब्रेक इवन भी बहुत जल्दी से आ जाए। और क्या बात होती है, अगर आप इंडिपेंडेंट रेस्टोरेंट करते हैं तो आपको एक ग्रेड स्टाफ चाहिए। कौन सा? First grade, second grade, third grade, fourth grade, या जैसे आप वैले पार्किंग के लिए भी चाहिए आपको स्वीपर और क्लीनिंग स्टाफ भी चाहिए, आपको सर्विंग स्टाफ भी बहुत डिफरेंट तरह का चाहिए जो प्रॉपरली क्लाइंट को अटेंड कर सके, मैनेजर चाहिए जो पूरे फ्लोर को मैनेज कर सके, और फिर उसके अलावा स्पेशलाइज शेफ चाहिए जो अलग अलग डिशेज़ को बना सके, जैसे मुगलई है, चाइनीज़ है, कॉन्टिनेंटल है। हर डिश के लिए स्पेशलाइज्ड जो शेफ होते हैं ना, बड़े एक्सपेंसिव सैलरी पर होते हैं वो, तो आपका जो स्टाफ है बहुत एक्सपेंसिव होने वाला है। हाई बजट इन मार्केटिंग, फ्रेंड्स, एक ट्रेंड चल गया है कि लोग आजकल ना सोशल मीडिया पर चीज़ों को देखते हैं, पसंद करते हैं और उनको अच्छा लगता है तो वहाँ जाना, जाने का प्लान बनाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो इंडिपेंडेंट रेस्टोरेंट होते हैं ना, उनको बहुत ज़्यादा बजट स्पेंड करना पड़ता है मार्केटिंग पर। जैसे मार्केटिंग ऑनलाइन भी करनी पड़ती है, ऑफलाइन भी, स्कीम्स के ज़रिए भी, है ना, कॉर्पोरेट इवेंट्स के ज़रिए भी, किटीज़ के ज़रिए भी, और बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं जहाँ पर वो बहुत बड़ा बजट खर्च करते हैं मार्केटिंग पर, जिसकी वजह से कई बार ब्रेक इवन बड़े लंबे समय तक वो पहुँच पाते हैं। इसके अलावा एक प्रॉब्लम और रहती है रेस्टोरेंट के साथ। आप ज़्यादातर सैटरडे या संडे जाते हैं या वीकेंड पर जाते हैं, तो आपको लगता है इतना खचाखच भरा हुआ है, इतनी भीड़ है वहाँ पर, इतनी भीड़ है कि टोकन लेना पड़ रहा है, नंबर भी नहीं आ रहा है। लेकिन कभी आप वीक डेज में वहाँ पर जाकर देखो, वीक डेज में जो उनका जो बिजनेस होता है ना, बहुत लो हो जाता है। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग वीकेंड पर आते हैं। इसके अलावा no recurring business model, no recurring business model, इनका जो बिजनेस मॉडल है वो रेकरिंग नहीं है। एक और बात मैं आपको इसलिए बता देता हूँ, जब आप एक restaurant में जाते हैं ना और नेक्स्ट टाइम जब प्लान करते हैं तो कोशिश करते हैं कोई नए restaurant आप जाएं। क्यों? क्योंकि आप एक एम्बियंस चेंज करना चाहते हैं, एटमोसफेयर चेंज करना चाहते हैं। एक ही restaurant में बार बार जाके खाना नहीं खाते हैं। इसका मतलब उनको recurring revenue of business model नहीं मिलता है। ज़्यादातर उनका क्लाइंट रिपीटेशन में नहीं आता है, बशर्ते कि उनकी कोई यूएसपी क्यों ना हो, है ना। हाई इन्वेस्टमेंट ऑन मॉडर्न बिजनेस, ये मॉडर्न बिजनेस का ना हाई इन्वेस्टमेंट का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कि इनकम तो आएगी लेकिन इन्वेस्टमेंट उसके रेशो में बहुत ज़्यादा लग जाएगी। उतनी इनकम के लिए तो हम कम इन्वेस्टमेंट में भी बहुत सारा काम कर सकते हैं। इसी बारे में आज हम बात करने वाले हैं। नेक्स्ट क्या है, वो है शॉप इन शॉप restaurant. अब शॉप इन शॉप का मतलब क्या हुआ? ऑलरेडी सेटअप बना हुआ है। मैंने बताया आपको, स्कूल है, कॉलेज है, मैश है, फिर आपका क्लब हाउस है। तो ये वो तरीके हैं। हॉस्पिटल है जहाँ पर canteen बनी होती है और कई canteen इस तरह से डिज़ाइन होती है कि canteen प्लस रेस्ट्रो दोनों वहाँ पर होते हैं। तो इसका बेनिफिट क्या है? सबसे पहला बेनिफिट क्या है, चलो इसको एक एग्जाम्पल ग्रुप में रहते हैं, restro cum canteen in hospital. मैंने एक एग्जाम्पल ले लिया हॉस्पिटल में। तो क्या होगा, सबसे पहली बात, नो प्राइम लोकेशन रिक्वायर्ड। क्यों? हॉस्पिटल के अंदर रेस्ट्रो बनाने के लिए या canteen बनाने के लिए आपको कोई स्पेशलाइज्ड प्राइम लोकेशन की जरूरत नहीं है। जो लोकेशन हॉस्पिटल की है वही आपके लिए एक प्राइम लोकेशन की तरह यूज होती है। इस तरह का जो रेस्ट्रो कम canteen है ना, वहां पर कोई ह्यूज इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करनी कि आपको बहुत ज़बरदस्त इंटीरियर पर खर्च करना है, बहुत हाईली एंड मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है। आपको क्या करना है, आपको एक high class hygienic commercial stainless steel modular kitchen वहां पर लगानी है। आपका जो किचन है वो बहुत हाइजीनिक होना चाहिए, बहुत स्पेसिफाइड चीज़ों के लिए क्या क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट है वो सारे गैजेट्स एंड इक्विपमेंट वहाँ होने चाहिए। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर और इंटीरियर पर बहुत अधिक इन्वेस्टमेंट आने वाला नहीं है। इसके अलावा जो रेवेन्यू मॉडल है ना, शॉप इन शॉप मॉडल का, कौन सा, हॉस्पिटल का restaurant, वो एक रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल है। अब रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल का मतलब क्या है ये मॉडल आपको लगातार पैसा देगा। जैसे कैसे देगा कि हॉस्पिटल का जो स्टाफ है वो भी वहाँ से food लेता है, और स्टाफ ऐसा तो नहीं एक दिन के लिए ले रहा है, वहाँ रेगुलर आपका स्टाफ वही सेम क्लाइंट रिपीटेशन में रहता है। इसके अलावा वहाँ के पेशेंट्स हैं वो भी वहाँ से food ऑर्डर करते हैं। इसके अलावा पेशेंट्स की पूरी फैमिली है जो उनके साथ में आती है, मिलने जुलने वाले, उनके अटेंडेंट जो उनके साथ में रह रहे हैं वो सब भी वहीं से खाना लेते हैं। तो आपको जो मिलने वाला है ना वो रेकरिंग रिवेन्यू मॉडल मिलना है। रेकरिंग रिवेन्यू मॉडल बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपका एक ही क्लाइंट लगातार रिपीट हो रहा है। इसके अलावा no highly paid professional staff. Staff तो प्रोफेशनल चाहिए, लेकिन वो कुजीन की तरह बिल्कुल अलग अलग डिशेस के लिए आपको स्पेशलाइज स्टाफ नहीं चाहिए होता। यहाँ पर क्या होता है कि एक, एक क्राइटेरिया होता है कि भाई इस तरह का हमारा मेन्यू स्टैंडर्ड है, इसी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हम लोग सर्व करते हैं और इस तरह के food को बनाने वाले हमें जो शेफ स्टाफ है वो रिक्वायर्ड है। और no additional cost on marketing, आपको कोई बहुत एडिशनल कॉस्ट ऑफ मार्केटिंग पर खर्च नहीं करना पड़ता। क्यों? क्योंकि हॉस्पिटल के जो क्लाइंट हैं वही आपके क्लाइंट हैं। ऐसा कभी नहीं होगा कि कोई एक फैमिली प्लान करके जा रही है कि मुझे हॉस्पिटल जाके वहाँ पर लंच करना है या डिनर करना है, ऐसा नहीं होगा ना। तो वहाँ पर जो लोग आए हुए हैं उन्हीं के लिए वो है। स्पेशलाइज्ड मार्केटिंग करके आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट लेने वाले नहीं है। इसीलिए यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट ऑफ मार्केटिंग है वो बजट ज़ीरो होता है। एक तरह से हॉस्पिटल का जो प्रमोशन चल रहा है उसी के हिसाब से आपका प्रमोशन अपने आप होता जा रहा है। अब बात करते हैं cloud kitchen के बारे में, ये क्या कॉन्सेप्ट है। फ्रेंड्स, पिछले कुछ वर्षों में ना cloud kitchen का जो ट्रेंड है बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। अब ये cloud kitchen क्या है? आपको नाम से लग रहा हो क्लाउड मतलब बादल, बादल तो यहाँ से वहाँ घूमते रहते हैं, लेकिन cloud kitchen का मतलब ये नहीं है। cloud kitchen का मतलब है आपने एक ऐसा किचन बनाया है जहाँ पर कंज्यूमर आपके पास डायरेक्ट नहीं आता है। अब वो कैसे काम करता है, इसके लिए कोई प्राइम लोकेशन रिक्वायर्ड नहीं है। आपने रेस्टोरेंट तो बनाया है, लेकिन वो किसी गली के कोने के लास्ट के मकान में भी हो सकता है, किसी गली के मकान के थर्ड फ्लोर पर भी हो सकता है, आपके घर पर भी हो सकता है, कहीं कॉमर्शियल प्लेस पर भी हो सकता है, कोई नॉन प्राइम लोकेशन पर भी हो सकता है। इसका मतलब जब लोकेशन प्राइम नहीं होगी तो वहाँ की ऑपरेटिंग कॉस्ट ऑफ लोकेशन भी बहुत नॉमिनल होगी। इसके अलावा लो इन्वेस्टमेंट ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर पे कोई एडिशनल इन्वेस्टमेंट नहीं लगानी कि आपको बहुत हाई क्लास इंटीरियर करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, फर्नीचर उस तरह का डेवलप करना है। आपको तो चाहिए एक standard stainless steel commercial kitchen जहां पर आप food बनाएंगे और उसकी सप्लाई करना शुरू करेंगे। No huge expense on staff, बहुत हाई हाई क्लास स्टाफ नहीं चाहिए, मैनेजमेंट से रिलेटेड, सर्विंग से रिलेटेड या क्लाइंट से डिस्कशन के से रिलेटेड, ऑर्डर बुकिंग से रिलेटेड आपको बहुत हाई क्लास वेटर्स नहीं चाहिए उसमें, और आपको सेपरेट मैनेजर्स नहीं चाहिए जिस तरह से रेस्टोरेंट्स में होते हैं, है ना। आप स्टैंडर्ड मेन्यू पर भी काम कर सकते हैं कि आपने बनाया हुआ है one two three four five items करते हैं, टेन करते हैं, ट्वेंटी करते हैं। जब आपके पास नंबर ऑफ आइटम लिमिटेड होंगी ना, तो यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट ऑन स्टॉक भी बहुत ज़्यादा लगने वाला नहीं है। अब ये cloud kitchen कैसे होता है? फॉर एग्जाम्पल, आपने अपने घर की थर्ड फ्लोर पर एक किचन डिज़ाइन कर लिया, वहाँ पर आपने एक मेन्यू डिसाइड कर लिया कि मुझे वन टू थ्री फोर फाइव ये आइटम्स बनानी है, और आपने आइटम्स की क्वांटिटी बनाना शुरू कर दिया, और उसके बाद आपने टाइप कर लिया किससे, ऐप से, जैसे जोमेटो, स्विगी, फूड पांडा और ऐसी बहुत सारी food बेस्ड ऐप है जो सर्विस देते हैं कि food आपके यहाँ से पिक करेंगे और कंज्यूमर के यहाँ डिलीवर करेंगे, है ना। तो cloud kitchen में क्या रहता है कि आपका स्टैंडर्ड एक मेन्यू बना हुआ है, एक नॉमिनल स्टाफ आपके पास है, ऑपरेटिंग कॉस्ट भी बहुत लो है, बस आप food जो है वो बहुत हाई क्लास बना रहे हैं, हाइजीनिक तरीके से बना रहे हैं। आज हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स जो अपने घर पे ही स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन लगाते हैं वो cloud kitchen का काम भी कर रहे हैं। मतलब अगर आप cloud kitchen का बिजनेस करना चाहते हैं तो आप मेटास लाइफस्टाइल का स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन भी लगा सकते हैं। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको cloud kitchen का बिजनेस पसंद है या आप रेस्टो करना चाहते हैं, शॉप इन शॉप करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, तीनों बिजनेस का अगर मैं कंपैरिजन बताऊं ना, तो cloud kitchen का बिजनेस इस तरह का बिजनेस है, इन्वेस्टमेंट बहुत कम आता है, क्लाइंट का कोई क्राइटेरिया नहीं है, कोई टेरिटरी नहीं है, आप किसी भी क्राइटेरिया के क्लाइंट को कैप्चर कर सकते हैं, किसी भी टेरिटरी के क्लाइंट के लिए आप काम कर सकते हैं। शॉप इन शॉप करते हैं तो उसका बेनिफिट क्या है कि आपको रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल मिलता है, कि आपको फिक्स नंबर ऑफ जो यूज़र हैं या बायर हैं या जो क्लाइंट्स हैं या कस्टमर हैं वो आपको रेगुलर मिलते हैं। आप रेस्टोरेंट का बिजनेस करते हैं तो ह्यूज इन्वेस्टमेंट लगता है, आपको हर तीन साल बाद अपने रेस्टोरेंट को रिनोवेट करना पड़ेगा। canteen में तो आपको केवल मेंटेनेंस करनी है और cloud kitchen तो आपका खुद का किचन है, आप उससे प्रोडक्ट बना भी रहे हैं, बेच भी रहे हैं और ज़रूरत पड़ने पर उसको मॉडिफाई भी कर रहे हैं ज़रूरत के हिसाब से। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि food इंडस्ट्री में आप कितना आरओआई चाहते हैं, आप कितना इन्वेस्टमेंट लगाने के लिए तैयार हैं, आपके पास कितनी लिक्विडिटी है, वर्किंग कैपिटल कितनी है उस काम को करने के लिए, आप उस बिजनेस को कितने एक्सपेंशन तक ले जाना चाहते हैं। अगर आपका बिजनेस सेटअप बहुत अच्छा चलता है तो restaurant में भी आप फ्रेंचाइजी बिजनेस कर सकते हैं, आप शॉप इन शॉप वाले कॉन्सेप्ट में भी फ्रेंचाइजी कर सकते हैं, आप cloud kitchen में भी फ्रेंचाइजी कर सकते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं कि आप दूसरी ऐप्स पर ही अपने food को सेल करें, आप अपनी खुद की ऐप डेवलप करके और बहुत सारी जगह पर cloud kitchen करके या उन cloud kitchen से टाई अप करके अपने ऐप के थ्रू उसे प्रमोट करके अपने बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि इस बिजनेस को कैसे करना है। तो ये चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है food इंडस्ट्री से रिलेटेड बिजनेस की, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।